हिमाचल के चंबा जिला के जडेरा में चानक बिचली गिरने से दो बच्चों की मौत हो गई मिरितोको की पहचान रवी कुमार 17 साल पुत्र जीतू गाउं मंडोला ता था बीलू 17 साल पुत्र चैन गाउं मंडोला के रूप में हुई है दोनों बच्चे जडेरा स्कूल पर रहे स्कूल से छुटी कर घर लाट रहे थे इस दोरान अचानक मौसम के बदले मिजाज के कारण आसमान में बिचली कड़क रही थी इससे पहले कि बच्चे कुछ समझ पाते बिचली दोनों बच्चों पर आकर गिरी जिससे दोनों बच्चे बेसुद होकर जमीन पर गिर पड़े अन्ने रागिरों ने जब बच्चों को रास्ते से बेसुद पाया तो उन्होंने इसकी सूचना तुरंत परीजनों को दी प लेकिन हालात को घंबीर भाफते हुए डॉक्टर दोनों बच्चों को तुरंत मैडीकल कॉलेजुच चममबा ले 자ने की सला दे। इसके उपरांथ परीजनों द्वारा दोनों बच्चों को मैडीकल कॉलेजुच बहुंचाया गये। परिजयन उन्हें फोन किए एंबॉलेंस को तो तो नोने बोला कि दो घंटे बाद प्रोवाइड होगी फिर उसके बाद बोला कि इसका है विसके बाद जब आ रहा है थी एंबॉलेंस तो बीज की श्पेट में आ और तीन गंटे वस्पिटल तक पहुंचते लगे हैं, अगर समय से अम्बूलेंस पहुंच जाती तो शायद इन की जान बच सकती थी, जब वहां से लाएं तो बियोज थे बच्चे थी, लेकिन समय तीन-चार गंटे काफी जादा होता है, तीन-चार गंटे समय काफी जादा होता है, अगर हो सकता है, टाइम पे पहुंच जाते, एक गंटे का टाइम लगता है, एक गंटे में पहुंच सकती थी, अगर टाइम पे अम्बूलेंस आती तो शायद थी, यहां जी में पास दो पेशंट आये थे, योग राज और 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 भिलो, दोनों यंग लड़के थ उनको बताया कि मेरे पार जवाय थे ब्रॉट डेट थे उल्री यह एक्सपार कर चुके थे बट हमने यहां पर फिर भी कोशिश की कि शायद कुछ हो पाई सी प्यार दिया बट कुछ हम रिवाइब करने पाए उनको तो कहा मलब बताया जारा था कि वह उनको बिजली कारनी त पंजाबी सरगर्मियों के लिए कांगडा से गगंडल गोत्रा की रिपोर्ट